कॉन्फ्रेंस बुलाया गया है आप लोगों को आ, ये जानकारी देने के लिए कि जो कमिंग केएमसी इलेक्शंस है उसमें एज इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हम भी एक है।
और यहाँ एक तृणमूल की जीती हुई कैंडिडेट शहजादा अख्तरी शहजादा और आपके घर और आपके भी ताल्लुक तृणमूल कांग्रेस के हैं। इसके बावजूद आप क्यों तृणमूल को सपोर्ट ना करके आज़ाद खड़े
हम तृणमूल कांग्रेस ये सरकार बहुत अच्छी काम करती है। पूरे बंगाल में जो हमारी सीएम है ममता बनर्जी और हमारे जो कॉन्स्टिट्यूंसी के एमएलए है जनाब फिरहाद हकीम साहब वो उन्हों वो बहुत अच्छा काम करते हैं और उनकी सराहना करते हैं हम लोग। हम लोग सपोर्ट टीएमसी को हम क्यों नहीं कर रहे हैं? टीएमसी मेरा भाई मतलब हम लोग खुद टीएमसी है। मेरे पापा का अगर आप देखेंगे आ, मेरे पापा टीएमसी में 2010 में वो टीएमसी में यहाँ पे एज अ कैंडिडेट खड़े हुए थे और उन्होंने सीपीएम के कैंडिडेट को हराकर वो टीएमसी से जीते थे 134 में। आज यहाँ पे 135 में काम नहीं हो रहा है जिसके वजह से यहाँ पे एज अ पब्लिक डिमांड पे हम खड़े हो रहे हैं। हम बहुत सालों से यहाँ पे सोशल वर्क कर रहे हैं 135 में। आज पब्लिक ऑल्टरनेट कैंडिडेट चाहती है, इसलिए हम यहाँ पे खड़े हो रहे हैं। हम कल भी टीएमसी थे, हम आज भी टीएमसी है और ये सरकार जब तक अच्छा काम करेगी हम उनके साथ है।
आपने
काम जो नहीं हो रहा है आप लोग क्या मेयर को बोले हैं कि ये ये काम नहीं हो रहा है इलाका में जो आप लोग बोल रहे हैं कि पब्लिक बोल रहे हैं कि कुछ काम वाम नहीं हो रहा है काउंसिलर नहीं
हम कैसे बोलेंगे मेयर को, जो पोस्ट होल्डर है उनको तो पब्लिक बोलती है, इन्फॉर्मेशन तो देती है कि ये काम नहीं हुआ, ये नहीं हुआ। उनका ड्यूटी है ना, उनका दायित्व तो है कि अपने सुपीरियर्स को इन्फॉर्म करें, ये हम तो नहीं बोल सकते हैं।
नहीं पब्लिक लोग जो बोल रहे हैं ना जो पब्लिक लोग जो सर्विस नहीं मिल रहा है उन लोगों को तो कोई पब्लिक लोग।
पब्लिक अगर जाता है काउंसलर के पास, 135 के काउंसलर्स के पास, तो वो गेट बंद कर देते हैं। उनका एक टाइमिंग है one hour, only one hour वो मिलते हैं। उसके बाद अगर कोई इमरजेंसी आ जाए, पब्लिक को सिग्नेचर भी कराना होता है तो गेट बंद रहता है उनका, फिर आप नेक्स्ट डे आइए। अगर कोई क्राइसिस हो जाएगा इन बिटवीन तो इसके लिए भी कोई फैसिलिटीज़ नहीं है, साइन करने का भी कोई फैसिलिटीज़ नहीं है।
আপনি এই ওয়ার্ডে যে ওয়ার্ডে কাজ করছেন সেইটা নিয়ে কতটা আশাবাদী? আপনি যে ওয়ার্ডে দাঁড়িয়েছেন সেই ওয়ার্ডের মানে আপনি সেই কতটা আশাবাদী সেই ওয়ার্ডের কাজকে নিয়ে?
आपको कितना उम्मीद है?
अब कितना रिस्पॉन्स मिल रहा है आपका ये?
देखिए, मेरा कोई पर्सनल इंटेंशंस नहीं था कि हम पॉलिटिक्स में आए या पॉलिटिकल पोस्ट हमें चाहिए फर्स्ट ऑफ ऑल। और पॉलिटिक्स में कोई ख़ास इंटरेस्ट हमें है भी नहीं। हम सोशल वर्क करते हुए आए हैं और हमें, हम हमेशा सोशल वर्क पे बिलीव करते हैं करना। वो ज़्यादा बेटर होता है एक दूसरे के काम आना, समाज में रहकर। और आज पब्लिक इस जगह पे आ गई है कि हमें एक ऑल्टरनेट कैंडिडेट चाहिए तो हम सालों से उनके बीच में हैं। It's not कि हम एक रात में आए हैं और आकर यहाँ पे खड़े हो गए हैं कैंडिडेट बनने के लिए। ये आप लोगों को भी पता होगा। ये सालों का काम है, ये सालों का जान पहचान है पब्लिक से, व्यू है, तभी जाकर आज पब्लिक हमें खड़ा करवाना चाह रही है इलेक्शंस के लिए।
अगर जीत के आएँगे तो क्या क्या काम करना है? मतलब कोई प्लानिंग वगैरह?
जीत कर आएँगे तो सबसे पहले जो बेसिक काम है वार्ड का, जैसे कि आप देखेंगे जो और भी टीएमसी के जो काउंसलर्स है वार्ड में 133 है 134 है, उन लोग ने अपने वार्ड में बहुत सारा काम किया है। रास्ता पानी और हेल्थ, एजुकेशन के ऊपर, बट 135 में कुछ भी काम नहीं हुआ है। तो जीत के आने के बाद जो बेसिक काम होते हैं ना वार्ड के, पहले वो करना होगा। और अगर जीतते हैं तो फिर बहुत सारा लिस्ट बनाना होगा काम का कि कहाँ से शुरुआत करें।
अगर जीत गए तो क्या आप टीएमसी में फिर से आ जाएँगे?
बिल्कुल आएँगे, हम तो टीएमसी ही हैं, हम कहाँ टीएमसी नहीं हैं।
नहीं अभी तो आप निर्दल में खड़ा हो
अभी हम निर्दल है, क्यों नहीं आएँगे? अगर टीएमसी हमें, अगर हम जीतते हैं, अगर हम विन करते हैं टीएमसी, शुरू से हम पहले टीएमसी को अप्रोच करेंगे कि आप हमको अपने सरकार में लीजिए भाई, हम आपके क्या है मतलब आप ही के साथ काम करेंगे मिलकर। मेरा तो मोटिव है काम करना और टीएमसी काम करती है। ये नहीं है कि सरकार का दोष नहीं है, दोष है कैंडिडेट जो काउंसलर है उसका दोष है, वो काम नहीं कर रही है। सरकार तो काम कर ही रही है, पूरी बंगाल में देखिए आप कितनी सारी डेवलपमेंट हो रही है, टीएमसी कितना काम कर रहा है, यहाँ क्यों काम नहीं हो रहा है? योजना भी जो आता है सरकार की तरफ से, तो योजना के ऊपर भी 135 में काम नहीं होता है। मान लीजिए अगर 800 आदमी का योजना है तो 20 आदमी का योजना का काम होता है और जो बाकी जो रिमेनिंग है उसका काम नहीं होता है, तो अगर नहीं हुआ वो तो फेलियर है। 20 आदमी का काम काम थोड़ी ना कहलाएगा, वो काम होता नहीं। तो काम तो सरकार कर रही है, कैंडिडेट जो है यहाँ का टीएमसी का वो काम नहीं कर रहा है।
अच्छा पार्टी की तरफ से प्रेशर हुआ आपको बैठाने के लिए कि आप इलेक्शन नहीं लड़िए
पार्टी क्यों प्रेशर करेंगे? किस मतलब क्या रीज़न क्या है प्रेशर करने का, क्या रीज़न है?
कि आप नहीं खड़ा हो ऐसा कुछ वोट्स कट जाएँगे टीएमसी का।
क्यों अगर हम जीतेंगे तो हम तो टीएमसी में जाएँगे।
आवाम चाहती।
आवाम चाहती है कि हम आए, अगर पार्टी हमको बोलेगी तो फिर आवाम से आप कन्फ्रंट करेगी पार्टी यहाँ की, यहाँ के जो सुपीरियर्स है वो आवाम, जो पब्लिक है पब्लिक से बात करेगी।
नहीं एक्चुअली ये नहीं लगता कि आप निर्दल में खड़ा होंगे तो टीएमसी।
जो एक कैंडिडेट है तो अलग सा जो पार्टी लोग है उन लोग को फायदा मिलेगा।
फर्स्ट ऑफ ऑल किसी को भी राइट नहीं है किसी को रोकने का, ठीक है? ये अपना राइट है, अपना कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है कि आप कहीं से भी खड़े हो सकते हैं। कोई आपको मना करने का हक नहीं या दायित्व तो नहीं रखता है। और जीतने के बाद हम आएंगे, टीएमसी अगर लेगी तो हम टीएमसी के होंगे, हारने के बाद तो बात ही अलग है फिर।
और आवाम के फ़ायदे के लिए।
और आवाम अगर चाहेगी तो हम ज़रूर आएंगे इलेक्शन में। मेरा जो मेन मोटिव है यहाँ पे आने का, सिर्फ पब्लिक। पब्लिक आज चाह रही है तो हम आ रहे हैं, वरना हम निर्दल कैंडिडेट है तो कोई भी आप देखिएगा हिस्ट्री में कि कोई भी इंडिपेंडेंट कैंडिडेट के साथ एक हज़ार आदमी नहीं होते हैं। आज मेरे पास हज़ारों हज़ार लोग हैं कि आप खड़े होइए, हम आपके साथ हैं, तो कोई तो रीज़न होगा।
आप
अच्छा, एक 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 लास्ट आपका माने इलेक्शन एजेंट होगा, रिप्रेजेंटेटिव जो करेंगे वो कौन है चुनाव में?
ये है,
तो वो कुछ बोलना चाहेंगे?
बोलिए।
দাঁড়াও, ওনার নামটা কি?